दोस्तो टीवी इंडस्ट्री में आए दिन कई नए कलाकारों की एंट्री होती रहती है जुन्हें अपने पहले टीवी सीरियल से जबद स्टार्डम भी मिल जाता है लेकिन उन्होंने टीवी इंडस्ट्री को तभी अलविदा कह दिया जब वो अपने करियर के पीक वेल आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही टीवी स्टार्स के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने अपने करियर के पीक पॉइंट पर पहुँच कर टीवी इंडस्ट्री से अलविदा कह दिया इस लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं चोटे पर चॉकलिटी पॉय के नाम से लोगप्रिय हुए हुसेन को पॉपलर टीवी शो क्योंके सास भी कभी बहुत थी और कुम-कुम से घर-घर में पहच्चान मिली वो एक टैलेंटर आक्टर होने के साथ साथ एक बहतरीन होस्ट भी थे उन्होंने कई रियाल्टी शोंस को होस्ट किया दर्श अमित शर्मा की आक्टियों को ओडियन्स ने बहुत पसंद किया उन्होंने थीटल आर्टिस्ट के तौर पर अपने करेर के शुरुआत की छोटे परदे के अलावा आक्टर अमित ने किस्मत कनेक्शन, डिटेक्टिब नानी और सिंगम रिटरंस जैसे फिल्मों में भी काम किया लेकिर उन्हें वो स्टादम नहीं मिला जिसके वो हगदार थे इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर बात करते हैं टीवी शो कसौटे जिंदगी के अनुराग बासु को आज तक फैंस भूल नहीं पाए हैं अनुराग बासु का रोल प्ले करने वाले सिजन खान को फैंस ने बहुत पसंद किया शो की वजह से सिजन खान को बहुत पॉपुलारिटी भी मिली पर जैसे ही सीरियल ओफेर हुआ सिजन खान भी छोटे परदे से अचोनक ही गायब हो गए इस लिस्ट में नमब चार पर बात करते हैं फेमस टीवी शो संजीवनी में डॉक्टर अमन का किरदार निभाने वाले आक्टर अरजुन पुंच को आज तक कोई नहीं भूल पाया है जब ये शो ओनेर हुआ था तब आक्टर ने अपने चुलबुले किरदार से फांस का दिल जीत लिया था ये अरजुन का पहला टीवी सीरियल था अपने पहले ही सीरियल से अरजुन को बहुत पॉपुलारिटी मिली उनकी आक्टिंग को दर्शकों ने काफे पसंद किया था इस सीरियल के बाद अर्जुन ने कुछ और टीवी सीरियल और फिल्मों में भी काम किया लेकिन उनको उतना स्टाड़म नहीं मिल पाया जोके उन्हें उनके पहले सीरियल से मिला था आखरे बार अर्जुन को साल 2014 में टीवी सीरियल दिया और बाती हम में दिखाए गया था इसके बाद अर्जुन ने टीवी और फिल्मों को अलविदा कह दिया इस लिस्ट में नमबर चौर पर नाम आता है घलगर में मशूर सीरियल साथ निभाना साथिया में गोपी बहु का रोल प्ले करने वाली अक्ट्रील जुया माने को दर्शकों का बहुत प्यार मिला इसके बाद जुया माने को लीड रोल वाला कोई भी सीरियल आफर नहीं हुआ जिससे वो पहले वाले स्टारडम हासिल नहीं कर सकी वेलत जुया ने भी टीवी के दुनिया से अलविदा कह दिया है इस लिस्ट में नमब च्वे पर बात करते हैं टीवी सीरियल सिधांत में एड़ुकेट बने सिधांत का रोल अदा करने वाले पवन श्रंकर को बहुत स्ट्राडम मिला इस शोस से उन्हें ना केबल खुब शोहरत मिली बलकि इस किरदा से उन्हें बेस्ट आक्टर का अबॉर्ड भी मिला उन्हें कुछ शोस में काम भी किया लेकिन साल 2012 के बाद तवन श्रंकर छोटे परदे से कहीं गायब हो गई साल 2017 के बाद एक्टर ने चोटे परदे से ब्रेक ले लिया और अब खबरे हैं कि एक्टर ने कुछ महीने पहरे ही एक प्यारे से बेटे को जन दिया है आखरे नंबर पर बात करते हैं अरहान बहर की जोनोंने टीवी सीरियल मन की आवास प्रतिग्या में रगू का किरदार निभाया था उनके इस किरदार को दर्शकों ने काफी सराह इस सीरियल ने उन्हें रातो रात स्ट्रार भी बना दिया इस सीरियल के बाद दूसरे शो में भी उन्हें आक्टिंग करने का मौका मिला लेकिन वो स्टार्डम उन्हें नहीं मिला जो उन्हें मन की आवास प्रतिग्या सीरियल से मिला था इसके बाद वो टीवी से कहीं गायब हो गए हाल ही में अरहान को सीरियल ये ज़ादू है जुन का में एक जुन के रोल में दिखाया जा रहा है विल दोस्तों इन सभी टीवी आक्टरस में से आप किसको सबसे ज्यादा मस करते हैं और किस आक्टर को आफ़र से टीवी पर कमबाट करते हुए देखना चाहते हैं हमें उनका नाम कॉमेंट करके जरूर बताए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो से लाइक कीज़े और श्रेयर कीज़े साथी टीव इंडूस्ट्री से जुड़ी ऐसे चट पटी और मसालेदार के पर जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना दिल्कुल न भूले